Hello my dear students, कैसे हैं आप लोग और कैसे चल रही है आपकी study? Myself Keshav Krishna, your favourite physics teacher and mentor. NEET 2024 postponement से रिलेटेड एनटीए का फाइनल रिप्लाई आ चुका है। एनटीए मेंबर से डिस्कशन करने के बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। अब आप चाहो तो यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो देख के अपना टाइम बर्बाद कर सकते हो या फिर डिफरेंट डिफरेंट आर्टिकल पढ़ के कंफ्यूज होके अपना टाइम बर्बाद कर सकते हो। मेरा काम था एक ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करना, ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कर दे रहा हूं और एट the end चाहे आप जितनी भी वीडियो देख लोगे, एट the end यही होने वाला है neet 2024 में। दूसरी बात है, नीट पोस्टपोन हो या नहीं हो, मेरा एम है आपको आपके ड्रीम कॉलेज तक, आपको गवर्नमेंट कॉलेज तक पहुंचाना और वो मैं पहुंचा के रहूंगा। अगर आपने अभी तक KSquare official Telegram channel join नहीं किया है तो मस्ट ज्वाइन कर लेना, क्योंकि अभी आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज आने वाले हैं और वहां पे कुछ ऐसे स्टडी मटेरियल ऑलरेडी प्रोवाइड किया गया है आपको जिससे कि आप इजीली 600 प्लस मार्क्स सिक्योर कर सकते हो। ऐसे दो रीजन जिसके कारण नीट मस्ट पोस्टपोन होना चाहिए, वो रीजन ये है कि सेवेंथ मई को इलेक्शन है और फिफ्थ मई को आपका एग्जाम है। What is the relation between election and your examinations? आपका एग्जामिनेशन सेंटर किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज या गवर्नमेंट स्कूल या फिर प्राइवेट कॉलेज प्राइवेट स्कूल में बनाया जाता है। इलेक्शन का जो पोलिंग बूथ होता है वो भी गवर्नमेंट कॉलेज गवर्नमेंट स्कूल या फिर प्राइवेट कॉलेज प्राइवेट स्कूल में बनाया जाता है। आपके एग्जामिनेशन में जो स्टाफ मेंबर इन्वॉल्व होंगे वो गवर्नमेंट कॉलेज के स्टाफ होते हैं, गवर्नमेंट स्कूल के स्टाफ होते हैं या फिर प्राइवेट कॉलेज प्राइवेट स्कूल के स्टाफ होते हैं। इस इलेक्शन में जो स्टाफ मेंबर इन्वॉल्व होते हैं वो भी government school, private school, government college, private college के स्टाफ मेंबर होते हैं। और जब ये सेवेंथ मई को इलेक्शन होता है तो ऐसा नहीं होता है कि स्टाफ मेंबर आज सुबह में आएंगे और दिन में इलेक्शन स्टार्ट हो जाएगा, नहीं। इलेक्शन का रूल ये है कि एक दिन पहले, जैसे कि मान लो आपके घर के पास में इलेक्शन होना है तो वहां पे एक दिन पहले यानी सेवेंथ को अगर इलेक्शन होना है तो फिफ्थ मई को ही वहां पे सभी स्टाफ मेंबर आ जाएंगे और वो वही स्टाफ मेंबर होते हैं जो कि गवर्नमेंट कॉलेज प्राइवेट कॉलेज या फिर गवर्नमेंट स्कूल प्राइवेट स्कूल से है। फिफ्थ मई को वो वहां पे पहुंच जाएंगे। पहुंचने के बाद सिक्स्थ मई को सारे अरेंजमेंट होके उन सबका ट्रेनिंग होता है कि पर्टिकुलरली सेवेंथ मई को काम कैसे करना है और फिर फाइनली सेवेंथ मई को इलेक्शन होता है। इधर फिफ्थ मई को एग्जामिनेशन भी स्टार्ट है और इधर फिफ्थ मई को इलेक्शन का सारा काम भी होना है। दूसरी बात है, आपको याद होगा नीट 2021, 22, 23 प्रीवियस थ्री ईयर से कंटिन्यूअसली नीट में पेपर लीक हो रहा है, नीट एग्जामिनेशन सेफली कंडक्ट नहीं हो रहा है। तो भाई जब सारे स्टाफ मेंबर फ्री हैं, जब इतने अच्छे से अरेंजमेंट किया जा रहा है, तब तो पेपर लीक हो रहा है। और इधर इलेक्शन में भी स्टाफ मेंबर बिजी हैं, इधर इतने कम स्टाफ मेंबर के साथ एग्जामिनेशन कंडक्ट होने वाला है, तो एग्जामिनेशन का क्या ही होगा भगवान जाने। दूसरी बात है, एमएचसीईटी का जो एग्जामिनेशन है उसका डेट शीट रिवाइज होके अभी ये आया है।
इस एग्जामिनेशन में अगर आप देखोगे पीसीबी ग्रुप के लिए तो अलग डेट पे एग्जामिनेशन है, लेकिन पीसीएम ग्रुप जो है इसका फिफ्थ मई को भी एग्जाम रखा गया है। अब आप बोलोगे सर ये तो मैथमेटिक्स के बच्चे हैं, एग्जैक्टली ये मैथमेटिक्स के बच्चे हैं, बट कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जिनका physics, chemistry, mathematics and bio दोनों होता है। अब मान लो कोई एक ऐसा बच्चा है जो कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, बायो दोनों लेके पढ़ाई कर रहा है, उसने नीट का फॉर्म फिलअप किया है यहाँ पे, उसका नीट एग्जामिनेशन रहेगा फिफ्थ मई को। दूसरी बात, वो बच्चा ये सोच रहा है कि यार अगर बाय चांस मेरा नीट में नहीं होता है या बाय चांस में बैड लक हो जाता है मेरा नीट में, तो सेफ साइड रहने के लिए मैं इधर से बायो में फॉर्म फिल नहीं करके इधर से मैथमेटिक्स में फॉर्म फिल कर लेता हूं ताकि मुझे कोई कॉलेज मिल जाएगा। उस बच्चे का एक ही दिन में दो एग्जाम रहेगा, वो बच्चा कैसे एग्जाम दे सकता है? ये दो मेन रीजन था नीट पोस्टपोनमेंट के लिए। लेकिन एनटीए का फाइनल रिप्लाई क्या है? अब एनटीए क्या करना चाहती है? एनटीए ने साफ-साफ मना कर दिया है आपके एग्जामिनेशन पोस्टपोन से रिलेटेड, चाहे इलेक्शन का कुछ हो, चाहे एमएचसीईटी का एग्जामिनेशन क्यों ना हो, अभी तक का जो, अभी तक का जो रिपोर्ट है वो एनटीए फिफ्थ मई को ही एग्जाम कंडक्ट करा रहा है। थर्ड बात है, एनटीए खुद से कोई डिसीजन नहीं लेगा, एग्जाम पोस्टपोन करना है और कितना पोस्टपोन करना है ये एजुकेशन मिनिस्टर डिसीजन लेते हैं। I don't know कि एजुकेशन मिनिस्टर को क्या इतना ज्यादा बेनिफिट मिलने वाला है फिफ्थ मई को ही कंडक्ट करा के कि वो पोस्टपोन नहीं कर रहे, बट वो रिजिड है फिफ्थ मई को ही कंडक्ट कराने के लिए। और सिंपल सी बात है यार, अपने देश में पॉलिटिक्स सबसे ऊपर होता है, पॉलिटिशियन के पास सबसे ज्यादा पावर होता है, वो जो चाहे चुटकियों में कर सकते हैं। तो कुछ ना कुछ तो जरूर ऐसा उनको बेनिफिट दिख रहा होगा फिफ्थ मई को ही कंडक्ट कराने से, इसलिए वो फिफ्थ मई को ही कंडक्ट करा रहे हैं। तो बेटा अब आपके पास कोई भी पोस्टपोनमेंट की अगर और न्यूज आती है तो आप उसको अवॉइड करना, आपके पास कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए। आपका एग्जामिनेशन फिफ्थ मई को ही होने वाला है। अगर आगे फर्दर कोई भी सडन चेंजेज आती है तो मैं आपको Telegram पे क्विक अपडेट दे दूंगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Wish you all the best.